हेलो मेरे दोस्तों, पैंडेमिक के चलते कई लोगों को term plan का इंपॉर्टेंस समझ आ गया है। अब कई सारे लोग जो आज भी term plan खरीद रहे हैं, वो term plan खरीदते समय ये तीन बड़ी मिस्टेक्स जरूर कर रहे हैं। तो आज मैं कुछ बहुत बड़ी मिस्टेक्स जो आप अवॉइड कर सकते हो इनके बारे में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और मैं प्रॉमिस करता हूं कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा। अगर आप term plan लेने की सोच रहे हो तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, आपका बहुत पैसा बच सकता है। और अगर आप किसी को जानते हो जो term plan लेने की सोच रहा है तो प्लीज आप ये वीडियो उनके साथ शेयर जरूर कीजिएगा। और दोस्तों आगे बढ़े उससे पहले मैं हूं Bhaven, सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर, और आप देख रहे हैं YouTube channel the art of wealth building, आपका one point destination to seek an unbiased consultation on personal finance. तो दोस्तों आते हैं सीधा पॉइंट नंबर वन पे। Point number one, opting for limited pay option. अब ये एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ समझते हैं तो आपके लिए शायद इजी हो जाएगा। सबसे पहली भूल जो लोग ये करते हैं, वो लोग लिमिटेड पे ऑप्शन को, अ, ले लेते हैं term plan खरीदते समय। आइए समझते हैं एक एग्जाम्पल के साथ। अब आकाश जो है, आकाश जी ने कोशिश की अपना term plan लेने की। अब उन्होंने, वो थर्टी थ्री इयर्स के हैं, उन्होंने सोचा कि उन्हें सिक्सटी फाइव इयर्स तक जो है term plan की ज़रूरत पड़ने वाली है, क्योंकि उन्होंने सोचा कि वो सिक्सटी फाइव इयर्स तक काम करेंगे तो तब तक उनकी सैलरी आती रहेगी, तो तब तक उनका term plan होना चाहिए। अब उन्होंने पहले तो सिलेक्ट कर लिया ऑप्शन जहां पे वो थर्टी टू इयर्स तक, यानी उनकी उम्र थर्टी थ्री है, सिक्सटी फाइव के होने तक, that means अगले थर्टी टू इयर्स तक वो हर साल premium पे करेंगे। अब जो, जब उन्होंने देखा कि उनका premium कितना आ रहा है, तो उनका प्रीमियम अमाउंट आ रहा था एवरी ईयर twenty one thousand one hundred and forty six. अब वो term plan खरीदने ही वाले थे, इतने में उन्हें insurance कंपनी से फोन आया, क्योंकि जब हम डेटा डालते हैं तो they get the data. उन्होंने उनको फोन किया कि सर आप कोशिश कर रहे हो term plan खरीदने की? आकाश जी ने कहा हाँ मैं कोशिश कर रहा हूं। तो उन्होंने कहा सर आप ये क्या कर रहे हो, आप थर्टी टू इयर्स तक premium भर रहे हो twenty one thousand one hundred and forty six rupees का, यानी इन थर्टी टू इयर्स में टोटल premium जो आप भरोगे वो रहेगा around six lakh seventy six thousand rupees, twenty one thousand one forty six into thirty two years. आप एक काम करिए सर, हम आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट वाला ऑप्शन देते हैं। आकाश जी खुश हो गए, बोला fifty percent discount, how is it possible, बताइए बताइए क्या है। तो उस insurance कंपनी वाले ने आकाश से कहा सर आप एक काम करिए, आप twenty one thousand one forty six की जगह आप जो है थर्टी सिक्स थाउजेंड का premium भरिए, लेकिन सिर्फ 10 सालों तक, यानी आपकी उम्र 33 है, आप 43 के होने तक 36,000 भरोगे, लेकिन 43 के बाद आपको कोई प्रीमियम नहीं भरना। इट मींस इन 10 वर्षों में आपने कितना भरा, 36,137 इंटू 10 इयर्स, जो बनता है three lakh sixty one thousand rupees only. जबकि आप दूसरे ऑप्शन में कितना भरने जा रहे थे, six lakh seventy six thousand rupees. आकाश ने सोचा यार ये तो फायदे का सौदा है, और आकाश ने क्या किया, 10 सालों वाला ऑप्शन खरीद लिया। दोस्तों ये मैं लाइव एग्जाम्पल के साथ बता रहा हूं, मैं मेरे कई क्लाइंट्स के साथ बात करता हूं, बस यही सोच लेकर जो है क्लाइंट्स ये भूल कर लेते हैं। तो मैं चाहता हूं कि अब आप ये मिस्टेक ना करें। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आइए समझते हैं इस टेबल के साथ। अब मान लीजिए आकाश को किसी, अब इन 10 सालों में 33 से लेकर 43 तक आकाश कितना एक्स्ट्रा प्रीमियम भर रहा है, 14,991 का। कैसे? Thirty two, thirty six thousand one thirty seven minus twenty one thousand one forty six. अब यही 15,000 का जो प्रीमियम है, 14,991 का जो प्रीमियम है, आकाश अगर 10% के हिसाब से हर साल जो वो एक्स्ट्रा इंश्योरेंस कंपनी को देने वाला था, वही अगर अगले 10 सालों के लिए अगर 10% के हिसाब से अगर इन्वेस्ट कर देता है तो उसके पास रहेंगे two lakh sixty two thousand rupees. यानी आकाश क्या करेगा, इंश्योरेंस कंपनी को 21,146 का प्रीमियम देगा और जो वो एक्स्ट्रा प्रीमियम था 14,900 का, वो उसे 10 सालों तक हर साल इन्वेस्ट करेगा। तो 10 सालों बाद आकाश के पास होंगे करीब करीब two lakh sixty two thousand rupees. अब इलेवेंथ ईयर से तो वैसे ही आकाश को भरना है 12,000 का प्रीमियम, राइट। अब आकाश उस, सॉरी, 21,000 का प्रीमियम, अब आकाश उस प्रीमियम को कंटिन्यू करेगा और जो डिफरेंस अमाउंट जो उसने 10 सालों के लिए इन्वेस्ट किया था उसे अगले 22 इयर्स के लिए ग्रो होने के लिए छोड़ देगा, क्योंकि 10 साल उसने इन्वेस्ट किया और 22 इयर्स अगर वो उसे ग्रो होने के लिए छोड़ देता है तो दोस्तों आकाश के पास रहेंगे 65 की उम्र में twenty one lakh thirty nine thousand rupees. जबकि उस इंश्योरेंस कंपनी वाले ने उसे क्या कहा था, सर वो कितना अमाउंट जो है बचा लेगा, थ्री लाख फिफ्टीन थाउजेंड का अमाउंट जो है वो सेव करेगा अगर वो लिमिटेड पे के लिए ऑप्ट करता है तो। क्यों? क्योंकि उसका एक्चुअल प्रीमियम हो रहा था six lakh seventy six thousand minus जो 10 सालों में वो प्रीमियम भरता थ्री लाख सिक्सटी वन, यानी थ्री लाख फिफ्टीन थाउजेंड की जो उसकी सेविंग होने वाली थी, उस सेविंग के चक्कर में आकाश ने twenty one lakh thirty nine thousand rupees जो है वो गवा दिए। दोस्तों ये था अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, राइट। तो आइडियली आकाश को क्या सिलेक्ट करना चाहिए था, आकाश को ऑप्शन, ऑप्शन सिलेक्ट करना चाहिए था जहां पे वो हर साल 21,000 का प्रीमियम भरेगा और जो बचा हुआ अमाउंट था अगर वो वही अगर वो इन्वेस्ट कर देता तो उसका 21 लाख, लाख का जो नुकसान हो रहा था। तो ideally Akash should opt for the regular pay option and not for the limited pay option. तो दोस्तों ये गलती अगर आपने की है या अगर आप लेने का सोच रहे हो term plan, अगर आप ये, ये गलती शायद आप कर दो तो प्लीज ये जरा नजर में ध्यान में जरा रखिएगा। दोस्तों अब हम समझते हैं नेक्स्ट मिस्टेक जो है opting for the return of premium option. अब दोस्तों इस मिस्टेक को फिर एक बार अगर हम एग्जाम्पल के साथ समझे, उससे पहले दोस्तों अगर आप अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाना चाहते हैं और अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवा कर ये समझना चाहते हैं कि कैसे आप अपने पर्सनल फाइनेंशियल गोल्स जैसे घर खरीदना, कार खरीदना, रिटायरमेंट, बच्चों की एजुकेशन, वेकेशंस, इन्हें अचीव कर सकते हैं और कितना पैसा चाहिए होगा आपको इन गोल्स को अचीव करने के लिए, तो WhatsApp कीजिए इस नंबर पे अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाने के लिए। तो now let's look second option और द सेकेंड मिस्टेक जो कि कॉमनली लोग करते हैं वो है opting for the return of premium option. अब समीर, समीर ने सोचा कि वो अपने लिए term plan खरीदेगा। अब समीर की उम्र भी है थर्टी थ्री इयर्स। अब बस वो term plan खरीदने ही वाला था। अब उसके मन में ऐसा था कि यार term plan में कुछ भी वापस नहीं मिलता, तो यार ये तो गलत है, मुझे एटलीस्ट जितना premium मैंने भरा वो तो मुझे वापस मिल जाना चाहिए। अब ये बात का फ़ायदा कंपनी वाले ने सोचा हमें उठाना चाहिए, क्योंकि समीर जो है उसकी मेंटालिटी ये है कि मुझे कुछ ना कुछ वापस मिलना ज़रूर चाहिए। तो अब समीर को उस insurance कंपनी वाले ने ये बताया, सर आप एक काम करो, वैसे तो आपका जो premium है अगर आप थर्टी थ्री इयर्स के लिए है, एक करोड़ का आपका premium बनता है twenty one thousand one forty six rupees, लेकिन आप एक काम करो सर, आप twenty one thousand one forty six की जगह पे आप eight thousand seven hundred and three rupees extra भर दो हर साल, यानी आप टोटल भर दो twenty nine thousand eight fifty rupees. और ये एक्स्ट्रा पैसा भरने से अगर आपको कुछ नहीं होता सिक्सटी फाइव की उम्र तक, तो हम जो है आपको six lakh fifty thousand rupees लौटा देंगे। अब समीर ने सोचा हाँ यार ये बात तो सही है, अगर मैं twenty one thousand one forty six rupees भरता हूं मुझे कुछ भी वापस नहीं मिलता, लेकिन सिर्फ एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ पूरे साल का, यानी मुश्किल से कुछ सात सौ आठ सौ रुपये महीने का मेरा premium बढ़ जाएगा, लेकिन कम से कम मुझे साढ़े छः लाख रुपए वापस तो मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे समीर क्या भूल कर रहा है, आइए समझते हैं। देखिए यही डिफरेंस अमाउंट अगर समीर एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड का डिफरेंस अमाउंट अगर समीर insurance कंपनी को नहीं देता है थर्टी टू इयर्स तक एक्स्ट्रा, और उसे अगर वो टेन परसेंट के हिसाब से अगर वो इन्वेस्ट कर देता है, तो समीर के पास सिक्सटी फाइव की उम्र में रहेंगे nineteen lakh twenty five thousand rupees. और insurance कंपनी कितना दे रही है समीर को? सिर्फ साढ़े छह लाख रुपए। तो दोस्तों यहां पे रिटर्न ऑफ premium कमाने के चक्कर में कि भाई कुछ नहीं मिलेगा उससे तो कुछ मिल जाए, उस चक्कर में समीर ने अपना उन्नीस लाख का नुकसान कर दिया। तो दोस्तों ये एक सेकेंड बहुत बड़ी मिस्टेक है जो मैंने कॉमनली मैंने ऑब्जर्व की है कि लोग ये कर रहे हैं। लोगों के मन में ऐसा होता है नहीं यार term plan में कुछ वापस नहीं आता तो हमें कुछ ना कुछ तो वापस आना ही चाहिए, तो वो रिटर्न ऑफ premium का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेते हैं। तो, सबसे पहली मिस्टेक जो हमने समझी वो क्या थी? वो थी opting for a limited pay option, जहां पे कम बरस तक भरना है, ज्यादा बरस तक आपको कवर किया जाएगा, वो मिस्टेक मत कीजिए। दूसरी मिस्टेक जो हमने समझी वो थी opting for a limited, opting for a return of premium option, तो ये गलती भी मत कीजिए।
तो आइए अब समझते हैं तीसरी बड़ी मिस्टेक जो लोग यूजुअली करते हैं। लेकिन इस मिस्टेक को समझे उससे पहले दोस्तों, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको अब तक इस वीडियो से कुछ सीखने मिला, क्योंकि ये मिस्टेक्स कॉमनली लोग कर रहे हैं। अगर इस वीडियो से कुछ सीखने मिला तो आपसे एक छोटी सी विनंती है, एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इंडिया को फाइनेंशियली लिटरेट बनाने में मेरी हेल्प कीजिए। इस वीडियो को उन लोगों के साथ शेयर कीजिए जो ये गलतियां कर रहे हैं। प्लीज़ आप किसी के पैसे बचा सकते हो और ऑफकोर्स इंडिया को एक फाइनेंशियली लिटरेट बनाने में आप मेरा साथ भी दे सकते हो। और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको भी कुछ सीखने मिला, तो मुझे मोटिवेट कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने कमेंट्स छोड़िए कि आपको क्या सीखने मिला। तो आइए अब समझते हैं तीसरी बड़ी मिस्टेक जो है opting for a policy up to higher age. अब सिद्धार्थ अब सिद्धार्थ ने यह सोचा कि अगर मैं 65 तक का अगर मैं लेता हूं insurance और अगर मुझे 65 तक कुछ नहीं हुआ तो एक करोड़ तो मुझे मिलेंगे नहीं और मेरा जो पूरा premium है वो वेस्ट हो जाएगा। तो सिद्धार्थ ने अपने आप को थोड़ा स्मार्ट समझने के चक्कर में सोचा कि मैं काम करता हूं, मैं 65 की जगह पे मैं insurance ले लेता हूं 83 की एज तक। अब चांसेस ज्यादा हो जाएंगे कि मैं 83 तक शा-, शायद मैं सर्वाइव नहीं करूंगा, 65 में शायद मैं सर्वाइव कर लूं। अगर मैं 85 तक अगर नहीं सर्वाइव करूंगा तो कम से कम एक करोड़ तो मिलेंगे मेरे घर वालों को। तो यहाँ पे इस टेबल के अनुसार सिद्धार्थ ने वन करोड़ रुपीस का जो है, अ, insurance ले लिया, लेकिन उसने इस बार 65 नहीं 83 तक लिया। अब यहाँ पे सिद्धार्थ का जो premium है वो 21,146 की जगह कितना हो गया, 26,000 हो गया। It means सिद्धार्थ ने 4,865 रुपीस एक्स्ट्रा देना प्रेफर किया इस चक्कर में कि शायद 83 तक तो वो निकल लेगा और उसके घर वालों को 1 करोड़ तो मिलेंगे ही मिलेंगे। अब यहाँ पे ये 4,865 अगर 10% के हिसाब से जो वो एक्स्ट्रा दे रहा है 50 इयर्स के लिए, क्योंकि वो 83 तक premium भरेगा, यानी 33 का वो है, 83 माइनस 33, 50 इयर्स के लिए वो जो ये premium जो ये एक्स्ट्रा भरेगा 4,865, वही पैसा अगर वो इन्वेस्ट कर देता है 10% रिटर्न के हिसाब से 50 इयर्स के लिए, तो दोस्तों सिद्धार्थ के पास रहेंगे sixty two lakh twenty eight thousand rupees. यानी यहाँ पे सिद्धार्थ अगर मान लीजिए अगर, अ, सिद्धार्थ को अगर कुछ नहीं होता तो उसे 62 लाख रुपीस तो मिलेंगे ही मिलेंगे 83 की एज में। लेकिन अगर सिद्धार्थ को कुछ नहीं होता है तो उसे जो वो 1 करोड़ जो मिलने वाला था वो भी नहीं मिलेगा, राइट। तो यहाँ पे सिद्धार्थ ने क्या किया, जबरदस्ती का जो है एक्स्ट्रा एज तक जो है उसने वो insurance का एक्स्ट्रा premium भरा इस चक्कर में कि वो 83 तक अगर चला गया तो उसे घर वालों को 1 करोड़ मिलेगा। लेकिन मान लीजिए अगर 83 में अब सिद्धार्थ चला गया तो उसे 1 करोड़ तो 65 में, 65 या उसके पहले अगर सिद्धार्थ चला गया तो उसे 1 करोड़ तो मिलेंगे ही मिलेंगे, प्लस उसने जो ये एक्स्ट्रा premium जो उसने इन्वेस्ट किया होता, वो श-, जो एक्स्ट्रा अमाउंट जो उसने इन्वेस्ट किया होता वो उसके घर वालों को एज अ सेविंग मिल जाता। तो दोस्तों यहाँ पे भी एक्स्ट्रा एज तक लेने के चक्कर में सिद्धार्थ ने जो है अपना नुकसान ही कर दिया। तो दोस्तों ये तीन बड़ी मिस्टेक्स है। सबसे पहली mistake opting for a limited pay option, सबसे बड़ी mistake number 2 for a return of premium option, and option number 3 opting for a higher age of insurance. तो ये तीन मिस्टेक्स प्लीज़ दोस्तों ज़रा अवॉइड कीजिए। ये तीन मिस्टेक्स अगर आप अवॉइड कर देते हो तो यहाँ पे आपका बहुत सारा पैसा बच सकता है। देखिए दोस्तों, आपका जो term plan है वो कितना होना चाहिए? आपकी उम्र 65 तक होना चाहिए, क्योंकि यूजुअली आप 65 तक कमाओगे। 65 के बाद अगर आप कमा ही नहीं रहे हो तो आपकी इनकम रिप्लेस करने की ज़रूरत क्या है, राइट? तब तक शायद आपका रिटायरमेंट का कॉर्पस इकट्ठा हो चुका होगा, आपके बच्चे बड़े हो चुके होंगे, आपके ऊपर कोई लाइबिलिटीज़ नहीं होगी, तो आपको 65 के बाद जो है आपको term plan की ज़रूरत वैसे नहीं है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि इन तीन मिस्टेक से आप कुछ सीखे ज़रूर। इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर करोगे, मुझे मोटिवेट ज़रूर करोगे इस वीडियो को शेयर करके, अपने कमेंट्स छोड़ के, और हो सके तो प्लीज़ इस, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो हर वेडनेसडे और संडे हम जो वीडियोस अपलोड करते हैं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आप अपनी फाइनेंशियल नॉलेज बढ़ाते रहोगे। आप हमें हमारे telegram channel पे भी फॉलो कर सकते हो, जिसकी लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में छोड़ दी है। अगर आप चाहो तो हमारा you-tube channel membership ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे हम शेयर करते हैं एक अच्छा स्टॉक हर महीने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। तो आप चाहो तो आप वो चैनल membership भी ज्वाइन कर सकते हो, अगेन जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दी है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप हमारी वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हो theartofwealthbuilding.com पे। तो दोस्तों प्लीज़ इसी तरह हमारे वीडियोस देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए। थैंक यू सो मच इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए और आपका कीमती समय देने के लिए। Thank you.